स्टूडेंट तो आज हम कक्षा दसवीं के हिंदी विषय का नौ नंबर का जो पाठ है रीढ़ की हड्डी जो जगदीश चंद्र माथुर जी ने लिखा है, इस पाठ का पांचवा भाग देखेंगे। तो देखो, गोपाल प्रसाद कहते हैं, हूँ, यह तो बहुत अच्छा है और सिलाई वगैरह मतलब तुम पेंटिंग वेंटिंग भी बनाना जानती हो, उसके बाद तुम सिलाई वगैरह करना जानती हो क्या? उस पर रामस्वरूप कहते हैं, सिलाई तो सारे घर की घर की इसी के ज़िम्मे रहती है, मतलब सारे घरों, घर के लोगों के कपड़े सिलाना इसकी ही जिम्मेदारी है। जिम्मे मतलब जिम्मेदारी, दारी। यहाँ तक कि कमीज़ें भी, मेरी कमीज़ें भी मतलब मेरे शर्ट भी यही, यह, यह ही सीती है। हाँ हाँ हाँ। तो गोपाल प्रसाद कहते हैं ठीक, लेकिन हाँ बेटी तुमने कुछ इनाम बिनाम भी जीते थे, मतलब उनकी उम्मीदें उमा से बढ़ती ही जा रही है। और के वह उसके बाद कहाँ पर आते हैं, इनाम और इनाम बिनाम भी तुमने क्या जीते हैं, ऐसा वह पूछते हैं। और पूछने पर उमा चुप हो जाती है। रामस्वरूप के इशारे के लिए खांसते हैं, लेकिन उमा चुप है। उसी तरह गर्दन झुकाए गोपाल प्रसाद अधीर हो उठते हैं और रामस्वरूप सक पकाते हैं। गोपाल प्रसाद उमा का जवाब जानने के लिए क्या हो जाते हैं, अधीर हो जाते हैं, उतावले हो जाते हैं और रामस्वरूप घबरा जाते हैं। उस पर रामस्वरूप कहते हैं कि जवाब दो बेटी उमा। गोपाल से हाँ हाँ कहकर उमा जरा शर्माती है। इनाम तो इसने, इनाम तो इसने मतलब वह बोलते बोलते अपनी बात काट देता है। उस पर गोपाल प्रसाद कहते हैं जरा रूखी आवाज़ में, मतलब जरा गुस्से में कहते हैं, जरा इसे भी तो मुंह खोलना चाहिए, मतलब सारे सवालों के जवाब आप ही दोगे क्या, जरा इसे भी सवालों के जवाब देने चाहिए। उस पर रामस्वरूप कहते हैं उमा देखो आप क्या कह रहे हैं, जवाब दो ना, मतलब उमा देखो ये क्या कह रहे हैं, जरा तुम भी अपने मुंह से जवाब दे दो। उस पर उमा हल्की लेकिन मजबूत आवाज़ में, मतलब धीरे, हल्की आवाज़ मतलब धीरे से, परंतु अत्यंत स्पष्ट आवाज़ में कहती है कि क्या जवाब दूँ बाबूजी, जवाब देने के लिए मेरे पास शब्द ही नहीं है। जब कुर्सी मेज बिकती है, कुर्सी मेज, मेज का अर्थ क्या होता है, टेबल। जब कुर्सी मेज किसी दुकान में बिकते हैं तो दुकानदार कुर्सी मेज से कुछ भी नहीं पूछता, क्या तुम्हें उसके साथ जाना है क्या नहीं, सिर्फ खरीदार को दिखाई दिखला देता है, खरीदार को उसे दिखा दिखला देता है और अगर पसंद आ गई तो अच्छा है, वरना और पसंद ना आ गई तो बिल्कुल अच्छा नहीं है। मतलब मैं उन लोगों को गोपाल प्रसाद और शंकर को पसंद आ जाऊंगी तभी ही मैं अच्छी होगी और अगर पसंद नहीं आई तो मुझ में उन्हें मुझ में कोई इंटरेस्ट नहीं होगा या मैं उस उनके कुछ किसी भी काम की नहीं होगी। उस पर रामस्वरूप चौंक कर खड़े हो जाते हैं, मतलब आश्चर्यचकित होकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं उमा उमा। उस पर उमा कहती है अब मुझे कह लेने दीजिए बाबूजी, मेरे मन में जो भी है सारा गुस्सा मुझे निकालने दीजिए। और उस पर गोपाल प्रसाद ताव में आकर मतलब गुस्से में आकर क्या कहते हैं, बाबू रामस्वरूप आपने मेरी इज्जत उतारने के लिए मुझे यहाँ बुलाया था क्या? इज्जत उतारने के लिए मतलब मुझे अपमानित करने के लिए यहाँ बुलाया था क्या? उस पर उमा तेज आवाज़ में कहती है जी हाँ, और हमारी इत-, हमारी बेइज्जती नहीं होती जो आप इतनी देर से नापतोल कर रहे हैं, मतलब इतनी देर से मेरी कमियां खूबियां निकाल रहे हैं, उस पर मेरा क्या अपमान या हमारा अपमान नहीं हो रहा क्या? उस पर शंकर कहता है कि बाबूजी चलिए यहाँ से। गोपाल प्रसाद कहते हैं क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो? गोपाल प्रसाद उस पर क्या बात निकालते हैं कि तुम कॉलेज में पढ़ी हो क्या? रामस्वरूप यह प्रश्न सुनकर चुप हो जाते हैं। उमा कहती है जी हाँ, मैं कॉलेज में पढ़ी हूँ, मैंने बीए पास किया है और कोई पाप नहीं किया, कोई चोरी नहीं की और आपके और न आपके पुत्र की तरह लड़कियों के हॉस्टल में ताक झाँक कर कायरता दिखाई है। मुझे अपनी इज्जत अपने मान का ख्याल है, ख्याल तो है, लेकिन इनसे पूछिए कि ये किस तरह नौकरानी के पैरों में पड़कर अपना मुंह छुपाकर भागे थे। मतलब उमा क्या कहती है कि हाँ आप जानना चाहते हैं ना मैं कॉलेज में पढ़ी हूँ क्या? हाँ मैंने कॉलेज में शिक्षा ली है, मैंने बीए भी पास किया है, पर कोई पाप नहीं किया। शिक्षा लेना कोई चोरी नहीं है, कोई पाप नहीं है, परंतु आपके बेटे की तरह शंकर की तरह लड़कियों के हॉस्टल में ताक झाँक नहीं की और अपनी कायरता नहीं दिखाई है। मुझे अपने घर की इज्जत और मान सम्मान का पूरा ख्याल है, लेकिन इनसे पूछिए, मतलब किससे पूछिए? अपने बेटे शंकर से पूछिए कि ये किस तरह नौकरानी के पैरों में पड़कर अपना मुंह छुपाकर भागे थे। परंतु उस पर रामस्वरूप कहते हैं उमा उमा। रामस्वरूप क्या कहते हैं? उमा जरा चुप हो जाओ, बोलो मत। उस पर गोपाल प्रसाद कहते हैं खड़े होकर गुस्से में आकर बस हो चुका बाबू रामस्वरूप, आपने मेरे साथ दगा किया, मतलब मुझे धोखा दिया। आपकी लड़की बीए पास है और आप आपने मुझसे कहा कि ये सिर्फ मैट्रिक तक पढ़ी है, मतलब कक्षा दसवीं तक पढ़ी है। और दरवाजे की ओर और अपना ऐसा इस प्रकार गुस्सा निकाल कर दरवाजे की ओर बाहर जाने के लिए बढ़ते हैं। उस पर उमा उमा कहती है, जी हाँ जाइए, ज़रूर चले जाइए। मतलब उमा क्या कहती है, उमा को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा और वह कह रही है कि जी हाँ, आपको अगर जाना है तो ज़रूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर ज़रा यह पता लगाइए, इस बात पर गौर कीजिए कि आपके लड़ लाडले बेटे के रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं, यानी कि बैकबोन बैकबोन रीढ़ की हड्डी मतलब पीठ की जो हड्डी है वह कैसी है, उसकी टेढ़ी है। कैसी है? टेढ़ी है, सीधी नहीं है। इसलिए वह हमेशा किस प्रकार बैठता है, अपना अपनी पीठ झुकाकर आगे झुककर बैठता है। बैकबोन बैकबोन मतलब पीछे का, पीछे की हड्डी, पीछे की पीठ की हड्डी। और उस पर बाबू गोपाल प्रसाद के चेहरे पर बेबसी का गुस्सा है और उनके लड़के के रुलासापन दोनों बाहर और उनके लड़के के रुलासापन रुलासापन उनके चेहरे की बेबसी का गुस्सा और उनका, उनके लड़के के रुलासापन मतलब उसका चेहरा किस प्रकार हो गया है, उमा की बातें सुनकर रोने के जैसा हो जाता है और दोनों बाहर चले जाते हैं। उमा इस प्रकार सहसा क्या हो जाती है, चुप हो जाती है। मतलब इस पाठ से हमें क्या सीख मिलती है कि लड़की को शिक्षा हमेशा देनी चाहिए, उसे शिक्षा देना कोई पाप नहीं है, कोई क्या नहीं है, कोई चोरी नहीं है। और हमेशा स्त्री शिक्षा को क्या देना चाहिए, महत्व देना चाहिए। Thank you.